सो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं फीका, कड़क, चटपटा, बासी, मीठा, मलाईदार, कुरकुरा, बेस्वाद, कड़वा और गर्मा गर्म। और आज का जो हमारा फर्स्ट वर्ड है वो है कड़वा। कड़वा को हम English में कहते हैं बिटर। बिटर यानी कि कड़वा। नेक्स्ट है ताज़ा। ताज़ा को हम हमेशा कहते हैं फ्रेश। फ्रेश यानी कि ताज़ा। नेक्स्ट है मीठा। मीठा तो I am sure सभी को पता होगा, इसे हम English में स्वीट बोलते हैं। स्वीट यानी कि मीठा। नेक्स्ट है खट्टा। खट्टे को हम English में कहते हैं सॉवर। सॉवर यानी कि खट्टा। दोस्तों, अगर आपने मेरी ये Household Related Video नहीं देखी है तो अभी आप जा कर के देख सकते हैं और इसकी जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो आप अभी जाइए और इस वीडियो को आपने नहीं देखी है तो आप फटाफट से देखिए। नेक्स्ट वर्ड है फीकी। फीकी जैसे कि चाय, उसे हम English में बोलेंगे इंसिपीड। इंसिपीड। नेक्स्ट है कड़क। कड़क जो चाय होती है उसे हम English में बोलेंगे स्ट्रॉन्ग। स्ट्रॉन्ग यानी कि कड़क। बासी। बासी खाने को हम कहते हैं English में स्टेल। स्टेल यानी कि बासी। चटपटा। चटपटे को हम English में कहते हैं पीकेंट। पीकेंट यानी कि चटपटा। नेक्स्ट है कुरकुरा या फिर खस्ता, इसे हम English में बोलेंगे क्रिस्पी। क्रिस्पी यानी कि कुरकुरा या फिर खस्ता। खारा या फिर नमकीन, इसे हम English में बोलेंगे सॉल्टी। सॉल्टी यानी कि खारा या नमकीन। गर्मा गर्म खाने को हम English में बोलेंगे पाइपिंग हॉट। पाइपिंग हॉट यानी कि गर्मा गर्म। स्वादिष्ट। स्वादिष्ट, अ, जो शब्द होता है उसके लिए कई सारे वर्ड्स होते हैं जैसे कि टेस्टी, डिलीशियस या फिर यम्मी। हम इन तीनों में से कुछ भी बोल सकते हैं, टेस्टी, डिलीशियस या फिर यम्मी। इसका ये मतलब होता है स्वादिष्ट। नेक्स्ट है मलाईदार। मलाईदार को हम English में कहते हैं क्रीमी। क्रीमी यानी कि मलाईदार। नेक्स्ट है बेस्वाद। बेस्वाद खाने को English में हम कहते हैं टेस्टलेस या फिर ब्लांड। टेस्टलेस या फिर ब्लांड, इसका मतलब होता है बेस्वाद। सो फ्रेंड, कैसे लगी मेरी आप आज की वीडियो आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कल फिर मिलती हूँ एक इसी तरह के एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thank you, keep watching and keep practicing. Thank you.